So hello friends, कैसे हो आप लोग। ये इन्फॉर्मेशन है ioqm exam के रिजल्ट के बारे में। ioqm 2023 का रिजल्ट आ चुका है। जैसा कि मैंने आपको अपने प्रीवियस वीडियो में बताया था कि अभी टेंटेटिव स्कोर्स आ गए हैं और अक्टूबर फर्स्ट वीक में आ जाना चाहिए। और आप देखिए अक्टूबर फर्स्ट वीक के पहले ही वर्किंग डेज में, यानी आज 3 अक्टूबर को इसका रिजल्ट अभी अभी आ गया है ioqm 2023 का। आपने जाना है M T I dot O R G dot in पे I O Q M dash twenty twenty three, और यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको दो तीन चीज़ें दिखेंगी। IOQM score, region wise R M O selection, फिर बेस्ड ऑन क्राइटेरिया किस बेस पे सिलेक्शन हुआ है, और फिर कट ऑफ स्कोर्स। तो मैंने तीनों लिस्ट आपके लिए डाउनलोड करी है। सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ रीजन वाइज सिलेक्शन। ठीक है, रीजन वाइज सिलेक्शन, इनमें सब में आपको अपना नंबर चेक कर लेना है। ठीक है, टोटल ये देखिए सारे रीजन्स की लिस्ट है, और इसमें अगर आप देखेंगे सारी कैटेगरी वाइज तो मैं आपको ये बता देता हूँ आरएमओ लिखने के लिए इन्होंने कितने बच्चे सेलेक्ट करे हैं। तो इन्होंने करीब 4397 या 4397 जितने भी बच्चों ने एग्जाम दिया था उसमें से 4397 जो है इन लोगों ने सेलेक्ट किए हैं आरएमओ लिखने के लिए। ये राष्ट्र नंबर है। ठीक है, और उसके बाद जो हम इम्पॉर्टेंट बात है वो देख लेते हैं कट ऑफ, जिसके लिए मेरे को भी डर लग रहा था, मैंने वीडियो बनाया था अपने बेटे के बारे में। तो आप देखिए जो केवी की कट ऑफ है वो 10 गई है। कैटेगरी ए का मतलब कि 8 टू 11 के बच्चे, category A girls means 8 to 11 girls, girls का रिजल्ट की कट ऑफ या तो सेम या अलग, और कैटेगरी बी मतलब ट्वेल्थ क्लास के बच्चे। तो आप देखिए केवी और जेएनवी की क्योंकि अलग कट ऑफ बनती है तो 10-10 इनकी कट ऑफ गई है केवी और जेएनवी की, और आंध्र प्रदेश की 12 गई है। ठीक है, ये सब आप डिटेल में देख सकते हो। मैं आपको हाईएस्ट कट ऑफ दिखा देता हूँ। हाईएस्ट कट ऑफ जो है इस बार गई है दिल्ली की, तो कॉन्ग्रेचुलेशंस दिल्ली वालों, आप लोगों ने धमाल मचाया है। इवन गर्ल्स में भी हाईएस्ट कट ऑफ दिल्ली की गई है 15, और जो कैटेगरी बी है उसमें भी 22, मतलब हाईएस्ट से थोड़ी सी कम है, हाईएस्ट 24 गई है कैटेगरी बी की कर्नाटका की। तो सेकंड जो कट ऑफ दिख रही है वो जे एंड के जम्मू की, तो कीप it up guys, आप लोगों की कट ऑफ मीन्स आप लोगों ने वाकई में अच्छा परफॉर्म किया है। 13 नंबर की कट ऑफ गई है जे एंड के जम्मू की। और उसके बाद हम देखें कि राजस्थान भी हाई कट ऑफ जोन में आता है, तो हाई कट ऑफ जोन में राजस्थान की भी 13 गई है। और मैंने आपको बताया था कि मेरा बेटा 19 स्कोर कर रहा है, तो थैंक्स फॉर योर विशेज़, और गॉड के मतलब भगवान की दया से आरएमओ के लिए उसने क्वालिफाई कर लिया है। हम लोग बहुत डर रहे थे क्योंकि उसका 5 नंबर का क्वेश्चन गलत हो गया था, जैसे मैंने आपको बताया। और तेलंगाना का भी आप देखिए, तेलंगाना में भी 13 कट ऑफ गई है। ठीक है, और ये मतलब बहुत अनप्रेडिक्टेड था क्योंकि most of the coaching institute, most of the teaching centre जो इस बार की कट ऑफ प्रेडिक्ट कर रहे थे वो 20 से लेके 25 के बीच में प्रेडिक्ट कर रहे थे। एक आध लोगों ने ही 15 तक बोला था, लेकिन 15 से भी नीचे गई है क्योंकि इस बार का पेपर वाकई में चैलेंजिंग था। लेकिन बच्चों ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है, मैं आपको बोलूंगा। देखो उत्तराखंड की कट ऑफ कम जाती थी, इस बार 10 गई है। तो इस बार जो बच्चे हैं, आप इस कट ऑफ से देखो, इस कट ऑफ से ये सीखने के लिए मिल रहा है कि बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा अवेयर हो रहे हैं और वो प्रैक्टिस कर रहे हैं, और मतलब प्रैक्टिस कर रहे हैं और साथ ही साथ वो सीरियस हो रहे हैं इस कंपटीशन के लिए। राजस्थान में आप देखो हाई कट ऑफ जोन में जाता है, कैटेगरी बी की कट ऑफ 23 गई है, मतलब almost at par with highest of Karnataka.
ठीक है, तो मैं समझता हूँ कि आप में से जिन जिन बच्चों ने इसमें दस नंबर भी स्कोर किए हैं, बहुत बड़ी बात है अगर आप मेरिट भी लाए हैं, और अगर दस से कम भी स्कोर किए हैं, कुछ ना कुछ स्कोर किया है, या मेरा ये मानना है कि अगर आपने इसको देने की एफर्ट की है कि आप इसको दे के आए, इसके लिए थोड़ी सी तैयारी करिए, सपोज आपका फर्स्ट टाइम था, तो भी आपको मतलब बहुत बहुत सैल्यूट है। टफेस्ट एग्जाम इन मैथमेटिक्स है ये इंडिया का। और आप लोगों में से जो लोग आरएमओ के लिए सेलेक्ट हो गए हैं उनको बहुत बहुत बधाई, जिनको मेरिट सर्टिफिकेट मिला है उनको भी बहुत बहुत बधाई, और जो लोग अभी इस बार अपियर हुए, जिनको इस बार इस बार एग्जाम इस एग्जाम के बारे में पता चला, उनको बेस्ट विशेस कि वो अच्छे से तैयारी करें और आगे इस एग्जाम के लिए अच्छे से पढ़ें और अगली बार आरएमओ के लिए क्वालिफाई हों। ठीक है, तो जिन लोगों की कट ऑफ क्लियर हो गई उनके लिए एक छोटी सी इंफॉर्मेशन और है कि कट ऑफ के बाद आप यहाँ पे जो इन्होंने शीट दी है सिलेक्शन लिस्ट, इसमें अपना रोल नंबर जरूर चेक कर लेना। बाई चांस अगर किसी स्टूडेंट का नहीं है तो यहाँ इन्होंने ऑप्शन दिया है कि 6 P M before fourth October 2023 तक आप उनको बता दें। अगर आपका अबव कट ऑफ स्कोर है but your roll number does not appear in the list, send a mail quoting your registration number to this email ID on और बिफोर 6 PM fourth October 2023। तो इस वीडियो में इतना ही। अपने हर कंपटीशन के लिए जी जान से तैयारी करते रहिए। रिजल्ट आपके हाथ में नहीं है, मेहनत आपके हाथ में है, तो हमेशा मेहनत करते रहिए, पढ़ाई करते रहिए। All the very best.